नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है तीन मंजिले घर को बनवाने के लिए आपको किस डायमेंशन की पिलर की कॉलम की ज़रूरत पड़ेगी। आपको स्टील उसमें प्रोवाइड करना होगा, साथ ही साथ एक रिंग से दूसरे रिंग की दूरी क्या रखनी होगी, हर एक डिटेल आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा और जो भी चीज़ें मेरे सामने आएगी हर जानकारी आपको मैं देता चलूँगा। सबसे पहले एक कॉलम के पास ले चल रहा हूँ और बाकायदा मैं नापी करके, टेप भी मेरे पास है, मैं नापी करके आपको दिखाने वाला हूँ ताकि जहाँ से भी आप वीडियो देख रहे हैं आप तक पूरी जानकारी और सही जानकारी पहुँच सके। ये जो फाउंडेशन देख रहे हैं ये तीन मंजिले घर का है। ये फ्लोर लेवल तक ये जो है वो काम हो चुका है, इसके ऊपर का काम अभी जो है वो सॉइल फिलिंग का चल रहा है। और इस बीच मैं आपको जो है वो कॉलम का डिटेल दे देता हूँ। दोस्तों चलिए नज़दीक चलते हैं कॉलम के। सभी कॉलम का सेम डायमेंशन है, तो एक कॉलम का अगर मैं आपको जानकारी दे देता हूं, आप इस हिसाब से हर कॉलम का जानकारी खुद ब खुद आपको हो जाएगी। दोस्तों इसमें दो तरह के रॉड का इस्तेमाल किया गया है। ये 16 एम एम का है, चार रॉड आप देख रहे होंगे 16 एम एम का, और बीच वाला रॉड आपको दिख रहा है ये 12 एम एम का है। दोस्तों जब इस पिलर में रिंग देख रहे हैं वो 8 एम एम का लगाया गया है और एक रिंग की दूरी 6 इंच से 8 इंच के बीच में ही रखनी है। 8 इंच से आपको ऊपर जो है वो नहीं जाना है। अब चलिए मैं रिंग की साइज दिखा देता हूं। ये देखिए, ये 7 इंच का है, 7 इंच चौड़ा हमारा रिंग बांधा गया है और आपको मैं इसकी लंबाई भी दे देता हूं, लगभग एक फीट, एक फीट का लंबाई इसका जो है वो रखा गया है। सभी रिंग सेम डायमेंशन के होंगे, मतलब कि 7 इंच बाई 1 फीट का रिंग आपका बांधा गया है। और ये देखिए, मैं आपको एक रिंग से दूसरे रिंग की डिस्टेंस बता देता हूँ, ये 9 इंच है, ये सही नहीं है। मैंने पहले ही बता दिया था, इस रिंग को खुलवा करके और थोड़ा सा नज़दीक करना होगा। तो इस तरह की गलतियां जो है वो आप अगर क्रॉस चेक करते हैं तभी पता चलता है। नीचे वाले की अगर देखते हैं तो वो लगभग 8 में है, 8 इंच तक मैंने जैसे कि बोला कि वो चलेगा। 9 इंच बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। अगर कोई ठेकेदार है वो रॉड बचाने के चलते जो है वो इस तरह की काम कर रहा है तो आप खुद क्रॉस चेक कीजिए और उसको खुलवा करके 8 इंच से ज़्यादा आपको जो है वो नहीं, 6 इंच से 8 इंच के बीच में ही रहनी चाहिए। दोस्तों अब कॉलम को अगर देखते हैं तो हमारे कॉलम का जो पूरा जो कास्टिंग होगा वो इस साइज का नहीं होगा, ये तो सिर्फ और सिर्फ जो है वो स्टील का है। अब आपको डेढ़ डेढ़ इंच लगभग जो है वो दोनों तरफ से बढ़ाना होगा, हमारे सेंटरिंग होगा तो उसमें डेढ़ इंच का गैप भी आपको चेक करना होगा। उससे होगा क्या कि आपका जो कॉलम बनेगा वो बिल्कुल सीधा अच्छा बनेगा और यूनिफॉर्म कास्टिंग होगा, तभी आपका कॉलम में जो है वो मजबूती आएगी। दोस्तों, बहुत से लोग ईंट जोड़ करके भी कॉलम जो है वो कास्ट कर देते हैं, वो बिल्कुल सरासर गलत है, चूँकि स्ट्रोक उसमें नहीं लग पाता है ढंग से और आपका जो पिलर है उसको स्ट्रेंथ नहीं आ पाती है। तो दोस्तों, कुछ छोटी-छोटी बातों को ध्यान रख करके आप अपने घर को सुंदर के साथ-साथ मजबूत भी, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बनवा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं हमारा ये वीडियो किसी न किसी रूप में आपके काम आएगा। फिर मिलते हैं, धन्यवाद दोस्तों।